हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में वैकेंसीज निकली हैं और ये भर्ती निकली है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह ग की सीधी भर्ती।
हम्म।
इसके अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तराखंड में गढ़वाल मंडल, कुमाऊं मंडल के अंतर्गत सहायक अध्यापक एलटी के रिक्त पदों पर वैकेंसीज निकली हैं। तो चलिए पूरी जानकारी आपको दे देते हैं। जो हमसे अभी तक कनेक्ट नहीं हो पाए हैं वो सभी हमसे कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि हिंदी मिरर पर हमेशा कुछ ना कुछ आपको बेनिफिशियल वीडियोस हमेशा मिलती हैं और जो है उसके साथ साथ कहीं ना कहीं जो वीडियोस हैं आपके लिए बेनिफिट्स देती हैं। तो हिंदी मिरर का हिस्सा बन जाइए। अब हिंदी मिरर ने एक प्लेलिस्ट जारी की है, उस प्लेलिस्ट में जितनी भी आपकी प्राइवेट वैकेंसीज़ और जितनी भी गवर्नमेंट भर्ती निकलेगी सभी की जानकारी हिंदी मिरर पर दी जाएगी। तो सभी स्टूडेंट्स जितने भी हमसे जुड़े हुए हैं प्लीज़ उसको शेयर करें और लाइक करें, जिससे जितनी भी सरकारी नौकरी या फिर प्राइवेट नौकरी की तलाश में रहते हैं तो उन तक वो जानकारी पहुँचे और कहीं ना कहीं आप उनकी हेल्प करेंगे शेयर करके। अब यहाँ पर बता देते हैं, विज्ञापन प्रकाशन की तिथि फोर्टीन मार्च रखी गई है, यानी कि परसों से शुरू हो चुके हैं। और यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि ट्वेंटी टू मार्च है। तो आप तक ये जानकारी आज ये सेवनटीन मार्च है, बस चार दिन आपको और वेट करना है फॉर्म फिल करने के लिए। तब तक जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आप कलेक्ट कर लीजिए, जिससे आप अपना फॉर्म जब फिल करें तो आपको कोई परेशानी ना हो। अब यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र करने की संशोधन तिथि 16 अप्रैल से 18 अप्रैल और लिखित परीक्षा की तिथि अनुमानित तिथि इन्होंने रखी है जुलाई। अभी यहाँ पर कोई डेट इन्होंने कंफर्म नहीं की है, लेकिन मंथ इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि जुलाई में कभी भी आपका एग्ज़ाम हो सकता है। अब यहाँ पर समूह ग में सीधी भर्ती के माध्यम से इन्होंने कहा है कि एलटी कितने पद हैं, सात सौ छियासी पद हैं और दोनों ही पर यहाँ पर इन्होंने निकाला है। और यहाँ पर कुमाऊं मंडल में सहायक अध्यापक के जो एलटी के पद हैं वो सात सौ अट्ठावन, तो कुल पद एक हज़ार पाँच सौ चवालीस यहाँ पर हैं। और ऑनलाइन अगर आप फॉर्म फिल करेंगे तो इस वाली वेबसाइट पर जाकर आप 12 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन अपना कर सकते हैं। अब आते हैं पैटर्न क्या रहेगा आपके एग्ज़ाम का। तो आपका जो आयोग द्वारा वस्तुनिष्ठ प्रकार की बहुविकल्पीय ऑफलाइन अथवा ऑनलाइन मोड में प्रतियोगी परीक्षा आयोजित कराई जाएगी, यानी कि इन्होंने दोनों ही ऑप्शन रखे हैं, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। प्रतियोगी परीक्षा के संबंध में तिथि जो है वो तो बता ही दिया गया है ऊपर की घोषित कर दी जाएगी। परीक्षा की तिथि सूचना समय पर तक अलग से वेबसाइट पर आपकी प्रेस विज्ञप्ति अभ्यर्थियों को उनके ऑनलाइन आवेदन पत्र में दिए गए मोबाइल नंबर पर एसएमएस तथा ईमेल द्वारा उपलब्ध करा दी जाएगी। बाकी हिंदी मिरर से आप कनेक्ट हो जाइए। हिंदी मिरर अब आपको यहाँ अपडेट करेगा और एलटी की भी तैयारी कराएगा हिंदी मिरर, हिंदी की, ठीक है, हिंदी की तैयारी कराएगा। जो हिंदी का किस तरह का आपका पैटर्न आने वाला है, किस तरह के क्वेश्चंस आपके बनने वाले हैं आपके सिलेबस से, तो हिंदी मिरर की तरफ से तैयारी भी कराई जाएगी एलटी एग्ज़ाम की। अब यहाँ पर आपको बता देते हैं कि अभ्यर्थी को महत्वपूर्ण सूचनाएँ आयोग की वेबसाइट से तो बता ही दिया गया कि मेल से और एसएमएस से आपको मिल जाएगी, लेकिन जब आप फॉर्म फिल करें तो अपना मोबाइल फ़ोन नंबर जो फिल करें, जहाँ पर आपको आसानी से सारी सूचनाएँ मिलती रहें, वही वाला आप मोबाइल नंबर फिल करना। अब यहाँ पर आपको जो है बता देते हैं कितनी सीट है और किस तरह से यहाँ पर इन्होंने बांटी हैं। तो सबसे पहले गढ़वाल मंडल के अंतर्गत सिक्सटी परसेंट सीधी भर्ती सीधी भर्ती है ये, ठीक है, सीधी भर्ती यानी कि एग्ज़ाम के बाद कोई इंटरव्यू नहीं रखा गया है। अगर आप पास आउट होते हैं, आप मेरिट में, आप पास आउट तो खैर मोस्टली स्टूडेंट्स हो ही जाते हैं, लेकिन मेरिट बनने के डिपेंड होता है कि आप मेरिट के अंतर्गत आ रहे हैं या नहीं, और मेरिट बनती है रिजल्ट आने के बाद। वो सभी को पता है, अगर बहुत से ने दिए हैं एलटी के एग्ज़ाम तो उनको कुछ तो नॉलेज होगी ही। चलिए यहाँ पर आपको बता देते हैं सामान्य अध्यापक हिंदी, जिसकी तैयारी हिंदी मिरर की तरफ से कराई जाएगी। अब यहाँ पर जो इन्होंने रखे हैं, एससी के लिए अट्ठारह पद हैं, उत्तराखंड में महिलाओं के लिए छः पद हैं और अनाथ के लिए यहाँ पर इन्होंने एक पद निकाला है। और एसटी में तीन पद हैं, एक पद महिलाओं के लिए है और यहाँ पर ओबीसी में तेरह पद है और चार चार पद उत्तराखंड महिलाओं के लिए हैं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि इसमें बहुत देर लग जाएगी ऐसे बताने में। हिंदी में काफ़ी जो है पद निकले हैं, हिंदी का मैं फिर भी बता देती हूँ। 93 पद हैं टोटल और इसमें 28 महिलाओं के हैं और आरक्षित एक है और पाँच जो हैं सैनिकों के लिए हैं। थोड़ा इन्होंने ये बांट दिया है इसको अलग अलग कैटेगरी में, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर इंग्लिश का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सिक्सटी एटी वन पद है और संस्कृत में सेवन ही है, मैथ में सिक्सटी है, काफ़ी है, और साइंस में जो है एक सौ बारह पद हैं। इसके बाद सामान्य अध्यापक नाइन्टी थ्री हैं। इसके बाद योग में, योगा में फिफ्टी सेवन है, होम साइंस में एक ही पद है, एक ही पद है भाई। चलिए आगे चलते हैं। भले ही एक पद हो फिर भी फॉर्म आप ज़रूर फिल करिएगा और अपना टेस्ट भी दीजिएगा, क्योंकि वो क्या पता वो एक पद आप ही के लिए हो। फिर आपका कॉमर्स में दस है, उसके बाद आपके जो है ड्राइंग में, अरे ड्राइंग में बहुत सारे यहाँ पर 102 निकाले गए हैं। तो कुल टोटल यहाँ पर 616 और 117 ये इस तरह से योग इन्होंने बना दिया है। अब आते हैं गढ़वाल मंडल में।
गढ़वाल मंडल में जो एलटी की वैकेंसीज है, सिर्फ़ नाइन ही निकाली गई हैं। इसके बाद इंग्लिश में नाइन है, संस्कृत में एक ही पद है और मैथ में सिक्स है, होम साइंस साइंस में एट है और सामान्य ज्ञान में थर्टीन है, योग में थ्री है, गृह विज्ञान में दो हैं। तो इस तरह से अब आगे चलते हैं, दो पद हैं, कला में आपके फिफ्टी सेवन है। फिर यहाँ पर सीधी भर्ती सामान्य शाखा के लिए है। सामान्य शाखा में यहाँ पर आप देख सकते हैं, हिंदी के लिए पंद्रह पद है, फिर इसके बाद इंग्लिश में थर्टीन है, संस्कृत में एक ही है, गणित में दस है, विज्ञान में उन्नीस है, सामान्य में सोलह है, योग, योगा में नाइन है और फिर वाणिज्य में एक है। तो काफ़ी पद है। चलिए आगे चलते हैं। फिर इसके बाद सहायक अध्यापक एल टी कुमाऊँ मंडल में यहाँ पर देख सकते हैं आप, बी सेक्शन में हिंदी में जो है सेवेंटी पद है, इसके बाद इंग्लिश में फिफ्टी फाइव है। तो कुछ इस तरह से ये सारे पद हैं। इसकी जो पीडीएफ है आप व्हाट्सएप पर भी मुझसे ले सकते हैं, या फिर मैं इसकी पीडीएफ जो है आपको हमारा जो चैनल है आपका तो उस पर हम डाल ही रहे हैं। ठीक है, अब इसके कुछ इंस्ट्रक्शन है वो मैं आपको बता देती हूँ। इंस्ट्रक्शन में इन्होंने कहा है कि महिला शाखा के अंतर्गत अध्यापक के पद महिला अभ्यर्थियों से ही भरे जाएँगे। सामान्य शाखा में पद महिला और पुरुष दोनों अभ्यर्थी के द्वारा भरे जा, भरे जाएँगे। तो जो सिर्फ महिलाओं के लिए पद निकले हैं उसमें सिर्फ महिला ही भरेंगी, लेकिन जो सामान्य शाखा वाले पद हैं उसमें पुरुष और महिला दोनों भर सकते हैं। और आवेदन पत्र में अभ्यर्थी को सिक्सटी परसेंट सामान्य शाखा और सिक्सटी परसेंट महिला शाखा और दस प्रतिशत सामान्य शाखा विभाग, दस प्रतिशत महिला शाखा का अवसर भी चयन के लिए उपलब्ध होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा सबका। चलते हैं आगे। सीधी भर्ती सिक्सटी परसेंट, विभागीय भर्ती दस परसेंट, दस परसेंट। परीक्षा दोनों मंडलों हो तो एक ही तिथि पर समय पर आयोजित की जाएगी। कभी आप सोचें दोनों मंडल की अलग अलग होगी, एक ही डेट में। अगर हिंदी का एग्ज़ाम है तो हिंदी का दोनों मंडल का एक ही साथ होगा। अब करते हैं यहाँ पर वेतनमान की बात। यहाँ आप देख सकते हैं इतना वेतनमान आपको मिलना है। अब कुछ यहाँ पर जितना आपका फॉर्म फिरने के लिए आपकी कितनी योग्यता होनी चाहिए, शैक्षिक योग्यता, तो सहायक अध्यापक के लिए, सहायक अध्यापिका के लिए भारत में किसी भी विश्वविद्यालय भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास विषयों में से किसी दो विषयों के साथ स्नातक उपाधि हो और दो विषय में से एक विषय तृतीय वर्ष तथा शेष एक विषय तृतीय वर्ष में अनिवार्य रहे हों। तो ये कुछ हैं यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आपके फॉर्म फिल करने के लिए। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर मैथ के लिए यहाँ पर है, फिर विज्ञान के लिए यहाँ पर है, फिर इसके बाद हिंदी के लिए सहायक अध्यापक, सहायक अध्यापिका। ठीक है, चलते हैं आगे। सेम ही रहते हैं, अभी तक आपने बहुत सारे फॉर्म फिल किए होंगे तो सभी में मोस्टली सेम से ही इंस्ट्रक्शन रहते हैं फॉर्म फिल करने के।
अब आते हैं यहाँ पर इन्होंने टोटल यू टेट और सी टेट परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। देखिए इन्होंने कहा है कि अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपका ये भी होना अनिवार्य है। यू टेट टू और सी टेट टू अनिवार्य होना चाहिए आपके पास। और यहाँ पर अब इन्होंने टोटल सीट दिखा दी है कि किस तरह से इन्होंने डाला है। यहाँ पर एससी में, फिर इसके बाद एसटी में, फिर इसके बाद ओबीसी, पूरा यहाँ पर इन्होंने चार्ट आपको दिखा दिया है। अब इसके बाद ये थोड़ा सा देख लीजिए आप, सीधी भर्ती भाग्य के लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा का कार्यक्रम, ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, इसको बता देते हैं। सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की बहुविकल्पीय ऑब्जेक्टिव टाइप विद मल्टीपल, ये सभी को पता है कि आजकल ऑब्जेक्टिव टाइप ही होते हैं सारे एग्ज़ाम। अब इसमें जो पार्ट वन आना है उसमें शैक्षिक अभिव्यक्ति, तर्कशक्ति, परीक्षण, सामान्य ज्ञान, जो कि पचास अंक का आएगा। फिर भाग दो में जो भी आपने विषय लिया है, चाहे आपने हिंदी लिया है, चाहे आपने भूगोल लिया है, चाहे आपका हिस्ट्री है, जो भी सब्जेक्ट आपका है उस विषय से संबंधित आपके पचास अंक का क्वेश्चंस आएंगे जिस विषय के सहायक के लिए आप डाल रहे हैं। अभ्यर्थी परीक्षा पाठ्यक्रम जीरो वन का अवलोकन जरूर कर लें। प्रतियोगी परीक्षा हेतु निर्देश, ये थोड़ा सा निर्देश तो आपको बाद में भी जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उसमें भी आपको पता चल जाएंगे। अब बात करते हैं इम्पोर्टेंट टॉपिक आयु सीमा। आयु सीमा की गणना एक जुलाई 2024 से है। इस प्रकार सहायक अध्यापक एलटी पद हेतु भर्ती का युक्त तिथि के अनुसार 21 वर्ष से अधिकतम 42 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो अगर आप 42 अंडर आते हैं तो आप ये फॉर्म फिल ज़रूर कीजिए और हमारे बेस्ट विशेज़ के साथ जल्दी ही आपकी तैयारी लेकर हम आएंगे, क्योंकि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। समझिए तीन महीने आपके पास है, अप्रैल मई जून, चार अपनी पूरी जान लगा दीजिए। सीधी भर्ती होती है, अगर आप मेरिट में आते हैं तो सीधे सीधे आपको जॉब मिलने वाली है। हमारी बेस्ट विशेज़ के साथ वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और प्लेलिस्ट से जुड़ जाइए। सरकारी जितनी भी जॉब अब निकलेंगी और जितनी भी प्राइवेट जो भी हमारे लगता है कि अपॉर्चुनिटी अच्छी है, सब्जेक्ट वाइज भी हम अपलोड करेंगे और जितना भी ये निकलती हैं वैकेंसी सबके बारे में आप तक जानकारी पहुंचेगी। तो जुड़ जाइए सब्सक्राइब के साथ और लाइक शेयर करते रहिए।